Hi friends, online preparation with Aarti में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैंने लाइव क्लास लाइव आपसे बात की थी, चैट हुई थी और जिसमें आप लोग बहुत परेशान थे NIOS D.EL.ED की मान्यता को लेकर के, ख़ास तौर पे बिहार शिक्षक बहाली जो होने वाली है उसके लिए लेकर के वहाँ पे स्पष्ट कह दिया गया है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं NIOS D.EL.ED की मान्यता को लेकर के, किसको इसको मान्यता है या नहीं। जो आपका कंफ्यूजन है वो मैं दूर कर देती हूँ, ओके, कि ये मान्य है या नहीं है। और मैंने कहा था कि विद PROOF मैं आपको बताऊंगी। और इस जो ये कोर्स है वो 18 मंथ का है या 2 ईयर का है, ये भी सब क्लियर हो जाएगा। लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है ना। और चलिए फिर वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए, ये जो है ये कार्यक्रम निर्देशिका यानी प्रैक्टिस बुक है जो किसी भी कोर्स को स्टार्ट करने के पहले दी जाती है, जारी की जाती है। तो यहाँ पे देखते हैं, कार्यक्रम निर्देशिका सेवारत अप्रशिक्षित अध्यापकों के लिए, अब गौर से देखिएगा, प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा, यानी कि जो एक प्रोस्पेक्टस, जो एक कहना चाहिए गाइड, जो प्रोग्राम गाइड होती है किसी भी प्रोग्राम को शुरू करने के पहले जारी की जाती है, तो ये आपकी प्रोग्राम गाइड है जो DLED के शुरू होने के पहले जारी की गई थी, ठीक है। स्पष्ट लिखा है इसमें द्विवर्षीय डिप्लोमा, ओके। मुझे नहीं लगता कि कोई गुंजाइश यहाँ पे है। जब ये आपका 2 वर्ष का पाठ्यक्रम हो गया, प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा हो गया, ओके। अब हम नीचे आते हैं। अगर आप यहाँ पे देखें, NIOS के बारे में देखें तो राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान तो है ही है, और नोएडा में इसका सेंटर भी है, आपको पता है, मेन जो ऑफिस है। और जो ये समर्थित है, ये राष्ट्रीय प्रणाली यानी CBSE और CISCE द्वारा समर्थित भारत सरकार की एक परीक्षा समिति है। तो इस पे भी ऑब्जेक्शन नहीं उठा सकते हैं, NIOS पे भी कोई सवाल नहीं कर सकते, क्योंकि भारत सरकार के द्वारा समर्थित है और ये परीक्षा कराती है, क्योंकि NIOS सिर्फ और सिर्फ परीक्षा कराता है, एग्जाम लेता है ना, तो परीक्षा समिति है ये। अब यहाँ पे आते हैं जब विषय सूची में, तो परिचय और कार्यक्रम के उद्देश्य, लक्ष्य एवं योग्यता देख लेते हैं, जो वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। परिचय तो यही है, देखिए यहाँ पे परिचय में आपका यही दिया गया है, इसमें जो ऑलवेज सभी में दिया रहता है कि जो अप्रशिक्षित शिक्षक है उनको प्रशिक्षित करने के लिए है। और यहाँ पे एक प्रकार का आ, वो भी रखा गया था कि सर्व शिक्षा अभियान में 60 दिनों का प्रशिक्षण उपलब्ध कराना था, किंतु यह प्रशिक्षण NCTE द्वारा निर्धारित अपेक्षित प्रशिक्षण योग्यता के समकक्ष नहीं माना जा सकता। यानी कि जो सर्व शिक्षा अभियान ने जो 60 दिनों का प्रशिक्षण उपलब्ध कराया जाना था सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत, उसको NCTE जो कहता है कि प्रशिक्षण योग्यता के अंतर्गत नहीं आता है, उसके बराबर नहीं है, जिसको एनसीटीई मान्यता देता है। इसलिए निःशुल्क एवं अनिवार्य सर्व शिक्षा अधिनियम 2009 जो 1 अप्रैल 2010 से प्रभावी हुआ, यानी बनाया गया 2009 में था, लेकिन लागू जो हुआ 2010 में हुआ। तो यह अनिवार्य कर दिया गया इस अधिसूचना के बाद कि जो शिक्षक प्राथमिक स्तर पर पढ़ाते हैं, यदि प्रशिक्षित नहीं है तो उन्हें पाँच वर्ष के अंदर प्रशिक्षित होना पड़ेगा, यानी प्रशिक्षण लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी कोई डाउट नहीं है आपको प्रशिक्षण क्यों दिया गया, इसलिए दिया गया कि 2009 में जो अधिनियम अधिकार, शिक्षा का अधिकार अधिनियम बनाया गया था, उसमें स्पष्ट कर दिया गया था कि जो अनट्रेंड टीचर हैं उनको पाँच वर्ष के भीतर ट्रेंड होना पड़ेगा। यानी 2010 से प्रभावी हुआ, इफेक्टिव हुआ, तो 2010 यानी 2015 के भीतर, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया, इसलिए सरकार को ये करना पड़ा कि प्राथमिक विद्यालयों में अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए मुक्त एवं दूरस्थ शिक्षा प्रणाली के माध्यम से प्राथमिक शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम को विकसित एवं लागू किया जाए। ठीक है, अब यहाँ पे नहीं देखते हैं, हम सीधे आ जाते हैं नीचे। ठीक है, कार्यक्रम के उद्देश्य, उद्देश्य भी वही है, लक्ष्य समूह एवं योग्यता की शर्तें क्या रखी गई। इसमें स्पष्ट कहा गया है कि इस कार्यक्रम में प्रवेश के लिए प्राथमिक स्तर पर कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षक जिनके पास कम से कम 50% अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या समकक्ष योग्यता हो और स्नातक योग्यता वांछनीय होगी, राज्य द्वारा प्रत्याभूति अनिवार्य है। यानी यहाँ पे शर्तें पहले ये रख दी गई थी कि कम से कम ट्वेल्थ में जो है उच्चतर माध्यमिक ट्वेल्थ में 50% होना चाहिए, या फिर जो इलेवेंथ ओल्ड जो इलेवेंथ होता है उसको भी ट्वेल्थ के समान माना जाता है, जो समकक्ष होता है, या फिर स्नातक योग्यता होनी चाहिए। ये मेन शर्तें रखी गई थी स्टार्टिंग में। अब मेन चीज पे आते हैं, जो इतना बवाल मचा हुआ है वो है अवधि आपका ड्यूरेशन। देखिए अब यहाँ पे स्पष्ट लिखा है कि इस कार्यक्रम की अवधि कम से कम दो वर्ष, ओके, कम से कम दो वर्ष है, और अधिगमकर्ता का नामांकन जो है तीन वर्ष के लिए वैध होगा। यानी कि कम से कम दो वर्ष जो है, दो वर्ष तो वैलिड है, दो वर्ष तो है ही है, और आप दो वर्ष के पहले भी चाहे तो इसको कर सकते हैं। वही NIOS ने किया, दो वर्ष की बजाय अठारह महीने में आपका कोर्स कंप्लीट करवा दिया, और साथ ही साथ में दो वर्ष के बाद भी ये एक वर्ष वैध रहेगा। यानी कि इस कार्यक्रम के लिए अधिगमकर्ता का नामांकन तीन वर्षों के लिए वैध होगा यानी कि आप आगे भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो जो आपके री एग्ज़ाम होंगे वो हंड्रेड परसेंट होंगे, क्योंकि आपके प्रोग्राम गाइड में ही लिखा गया है कि स्पष्ट सब कुछ इसमें लिखा हुआ है, इसीलिए मैं अब यहाँ पे वही चीज़ें आ गई हैं, आपका क्या सिलेबस वगैरह है। इसीलिए मैं आपको बार बार कहती हूँ कि सबसे पहले जो आपकी प्रोग्राम गाइड होती है उसको पढ़ना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे स्पष्ट और लिखा हुआ है, इसीलिए जिन लोगों के 50 परसेंट नहीं थे उच्चतर माध्यमिक में, हायर सेकेंडरी में, उनके 50 परसेंट जनरल कैटेगरी वालों को करवाए गए हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे दो वर्ष कम से कम रखा गया है, लेकिन इसीलिए इसको 18 मंथ में 18 महीने में ख़त्म कर दिया गया, लेकिन तीन वर्षों के लिए वैध होगा, यानी दो वर्ष के बाद भी आप दे सकते हैं एग्ज़ाम। तो आपके री एग्ज़ाम्स जो होंगे वो होंगे। अब वो कब होंगे, हो सकता है वो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर या नेक्स्ट ईयर भी हो सकते हैं, ये भी हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन री एग्ज़ाम तो होंगे ही, क्योंकि ये जो लोग, जिन लोगों ने एग्ज़ाम नहीं दिया है, जो लोग सप्लीमेंट्री आए हुए हैं, ठीक है ना, तो वो क्या करेंगे, जब तक वो एग्ज़ाम्स नहीं देंगे, री एग्ज़ाम्स नहीं देंगे और उसे पास नहीं करेंगे तो वो अनट्रेंड ही कहलाएंगे। अभी वो अनट्रेंड की कैटेगरी में ही आएंगे क्योंकि उनका भी एग्ज़ाम्स कंप्लीट नहीं हुआ है। तो जब तक वो एग्ज़ाम नहीं दे देंगे तो वो अनट्रेंड ही रहेंगे, पूरा रिजल्ट उनका नहीं आ जाएगा। तो यहाँ पे प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा भी है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पे, ठीक है ना, सब कुछ यहाँ पे स्पष्ट दिया हुआ है, क्लियर लिखा हुआ है, तो मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पे कोई डाउट आपको होना चाहिए, ठीक है। अवधि भी है कम से कम दो वर्ष के लिए, और इसीलिए मैं कह रही हूँ कि ये वैलिड है। रही बात बिहार सरकार की, तो वो बिहार सरकार का वो अलग कानून है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट कानून बनाती है उसके tet के लिए। और जो आप कह रहे हैं कि एक न्यूज़पेपर में निकला है एनसीटी का, तो उसको मैं वॉच कर लेती हूँ और उसको भी देख के बता देती हूँ। अगर एनसीटी ने अगर कह दिया होगा तो फिर ये वैलिड नहीं होगा। यदि एनसीटी कह देगा कि ये वैलिड नहीं है तो वैलिड नहीं होगा, ये मैं आपको अभी से बता दूं। ओके, तो उस नेक्स्ट वीडियो का वेट करिएगा, उस वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।